हेलो बच्चों, आ गई आप सभी लोगों के लिए एक नई वीडियो लेके, जिसमें हम देखने वाले हैं हमारी एक्सरसाइज 2.1 का QUESTION NO. 1। तो QUESTION NO. 1 के सभी पार्ट्स हम इस वीडियो में करने वाले हैं, तो आइए करते हैं शुरू। तो देखो भाई, QUESTION NO. 1 क्या बोलता है। QUESTION 1 बोल रहा है कि फाइंड द जीरोस। पहली चीज तो हमें जीरोस निकाल के बता देनी है, ठीक है। quadratic polynomial आप लोगों को गिवन है। क्वाड्रेटिक का मतलब पता होगा आप लोगों को, क्वाड्रेटिक मतलब कि पावर 2, जिसकी हाईएस्ट पावर 2 हो, ठीक है, ठीक है जी, समझ गए। एंड वेरीफाई द रिलेशन, और आपको वेरीफाई करके बताना है कि हाँ भाई चेक करके बताओ क्या वो जीरोस सही है या नहीं है, जीरोस एंड देयर कोफिशिएंट, ठीक है, ये हम करने वाले हैं। चलो देखो, सबसे पहला काम तो आप लोगों को क्या करना है, सबसे पहला काम आप लोगों का है जीरोस निकाल के बताना। पहले जब जीरोस निकाल के बता दोगी तभी तो उनको वेरीफाई करोगे। हाँ जी बोलो बच्चों, हाँ जी ठीक है, समझ गए, ठीक है। तो शुरू करो। देखो ये आपको दे रखी है quadratic polynomial, इसके जीरोस निकालने के लिए इसके करने पड़ेंगे फैक्टर्स। क्या करने पड़ेंगे? फैक्टर्स, ठीक है। फैक्टर्स करने आते हैं, नहीं आते तो कोई बात नहीं, अभी हम देखेंगे। देखो ये गिवन है x square minus two x minus eight. आप लोगों को क्या करना है, बीच वाला नंबर बनाना है, ठीक है। बीच वाला नंबर ये आपको बना के देना है। और कैसे बनाओगे, हमारा जो एक कांस्टेंट होता है और जो हमारा एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट होगा, यहाँ पे कोफिशिएंट कुछ नहीं है तो क्या है 1, इन दोनों की ले लेनी है मल्टीप्लाई, मतलब कि एक गुना में आठ कितना हुआ आठ। अब इस आठ का ले लेना है आप लोगों को एलसीएम। एलसीएम ले लो भाई, दो चार दो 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 और एक, ठीक है। अब इसको लिख लो फटाफट, दो गुना दो गुना दो, ठीक है। अब आप लोगों को क्या बनाना है, माइनस का टू, ध्यान रखना क्या बनाना है आप लोगों को, माइनस का टू, ठीक है। अब माइनस का टू बनाने के लिए आपको किसका यूज करना है, इन सभी का। इसका मतलब या तो करो तुम भाई प्लस या करो माइनस, ठीक है। इनका मतलब कि एक बार माइनस या प्लस, आपकी जैसी इच्छा हो, प्लस माइनस करके आप लोगों को क्या करना है, इनका यूज करते हुए आपको बनाना है माइनस का टू। अच्छा मैं अगर ध्यान से देखूं तो क्या मैं दो गुना दो मतलब इसको चार ले लूं और इसको दो ले लूं, तो क्या इन दोनों से प्लस या माइनस करने पे दो बन जाएगा? बोलो जरा, बन जाएगा? हाँ जी बन जाएगा, बन तो जाएगा माइनस करने पे, लेकिन ये तो प्लस का टू आएगा। तो माइनस का करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसको माइनस का साइन दे दो और इसको प्लस का साइन दे दो, कि भाई प्लस माइनस होते हैं माइनस, प्लस माइनस होते हैं माइनस, और साइन आता है बड़े वाले का, बड़ा कौन, चार, तो चार के पास मैंने माइनस का साइन दिया तो क्या बन जाएगा, माइनस का टू। अब ये तो हम समझ गए हमें क्या ले लेना है, माइनस का चार और प्लस का दो। भाई इसके साथ तो एक्स लगा है, अरे कोई बात नहीं, जब इसके साथ एक्स लगा है तो इन दोनों के साथ भी एक्स लगा देना, हो गया काम, ठीक है जी समझ गए। तो एक्स स्क्वायर माइनस में फोर एक्स प्लस का टू एक्स और माइनस में है एट। क्या ये लिखना समझ पाए आप लोग, बोलो जरा। हाँ जी समझ गए, ठीक है। अच्छा और नहीं समझे तो एक बार दोबारा इसको पीछे जाकर देख लेना, आप लोग इजीली समझ जाएंगे, ठीक है। बाकी नेक्स्ट वाले हम पार्ट में दोबारा मैं आप लोगों को समझाऊंगी, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे देखो इन दोनों से ले लेना है आपको कॉमन। क्या कॉमन दिख रहा है? एक्स कॉमन दिख रहा है, तो एक्स उठाया। जब मैंने एक्स कॉमन देखा तो इधर से क्या बचा भाई, दो एक्स थे, अब कितना एक्स बचेगा, एक एक्स बच गया, ठीक है, माइनस। अब इस चार एक्स में से मैंने एक एक्स उठा लिया तो खाली क्या बच रहा है, चार बच रहा है, ठीक है। अब जो साइन है वो साइन इधर आ जाएगा प्लस का। अब इन दोनों में से आप लोगों को क्या कॉमन दिख रहा है, क्या दो इसके पास और इसके पास दोनों के पास है? हाँ जी है, तो दो ले लो कॉमन, उठा लिया। जब मैंने टू एक्स में से टू कॉमन उठा लिया है तो अब खाली क्या बचा, एक्स बच गया, ठीक है। जो साइन है वो साइन लगा दो, लगा दिया। अब जब मैंने आठ में से दो उठा लिया कॉमन तो कितना बचेगा, कॉमन उठाने का मतलब डिवाइड कर दो, नहीं पता तो डिवाइड कर दो, कितना आया चार, इसका मतलब क्या आ गया, चार बच गया, ठीक है। अच्छा ध्यान यहाँ पे ये देना आप लोगों को कि भाई ये वाला ब्रैकेट और ये वाला ब्रैकेट मेरा क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। सेम आ गया, इसका मतलब आपने सही सॉल्व किया है, आप लोगों ने सही सॉल्व किया है। तो चलो भाई सही सॉल्व किया है तो बढ़ो आगे। तो देखो एक ब्रैकेट तो हमारा ये जो कॉमन है वो बनता है, ठीक है, हाँ जी ठीक है। और जो दूसरा ब्रैकेट बनता है ना आप लोगों का, देखो इसको मिलाकर, इसको मिलाकर और इसको मिलाकर बनता है, तो इसका मतलब x plus में टू, x plus में टू, ये मेरे दो ब्रैकेट बनकर तैयार हो गए। यहीं से मेरी जीरोस निकलेगी, यहीं से मेरी जीरोस निकलेगी। बस कुछ नहीं करना, x minus four को जीरो के बराबर रख दो और x plus two को जीरो के बराबर रख दो। रख दोगे? हाँ जी रख देंगे, ठीक है। अब ये माइनस का फोर है, ये उधर जाएगा तो क्या होगा, प्लस का फोर, बोलो हाँ जी बन, हमारा क्या आ गया ये प्लस का फोर। इसी तरीके से ये प्लस का टू है, इस साइड जाएगा तो क्या बनेगा, माइनस का टू, क्योंकि जीरो की तो कोई औकात ही नहीं है, कोई आके बैठ जाए इसकी जगह, कोई भी ले सकता है। हाँ जी ले सकता है, हाँ जी ले सकता है, ठीक है जी। अच्छा तो ये आ गए हमारे जीरोस, ठीक है, यहाँ पे लिख देना हमारी जीरोस क्या क्या आ गई, जीरोस आ गए हमारे प्लस का चार और माइनस का टू, ठीक है। क्वेश्चन यहाँ पे खत्म नहीं होता है, उन लोगों ने बोला था कि वेरीफाई और करके बताओ, क्या करो, वेरीफाई और करके बताओ, ठीक है। तो वेरिफिकेशन हम यहाँ पे अभी करने वाले हैं, ठीक है। वेरिफिकेशन करने के लिए आपको क्या लेना है, sum of zeros, और एक आपको लेना है product of zeros, product of zeros, ठीक है।
ठीक है। अच्छा हमारे पास जीरोस कौन कौन सी है? एक है प्लस का चार और एक है माइनस का दो। सम का मतलब बोले तो प्लस करना है इनको सिंपल, ठीक है। क्या आप लोग प्लस कर पाएंगे? हाँ जी कर पाएंगे। कितना आ गया? तो चार माइनस दो और ये आ गया दो। लेकिन sum of zeros का आपको फॉर्मूला पता है? हाँ जी बोलो, पता है। वो होता है माइनस बी बाई ए। क्या होता है? माइनस बी बाई ए। अब ये बी और ए क्या है, मैं एक बार आप लोगों की ये इक्वेशन दोबारा लिख दूं। क्या थी? X square minus two x, x square minus two x minus में एट। अब ये जो बी होता है ना, बी का मतलब होता है ये जो हमारा एक्स के साथ मल्टीप्लाई हो रखा है, ठीक है। तो मैं एक बार ए बी सी यहाँ पे लिख देती हूँ, ए बी और सी, ठीक है। अच्छा ए जो होगा मेरा वो जो एक्स स्क्वायर के साथ कोफिशिएंट होगा, एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट होगा कौन है इधर? कुछ नहीं है तो क्या है? वन है। अच्छा बी का, बी कौन होगा मेरा जो एक्स का कोफिशिएंट होगा कौन है? माइनस का टू। ध्यान रखना बिना साइन के मत लिख देना, अदरवाइज गलत हो जाएगा, ठीक है, गलत हो जाएगा, ठीक है। सी बोले तो सी होता है मेरा कोफिशिएंट, कोफिशिएंट क्या है? माइनस का एट, क्या है? माइनस का एट, ठीक है। अभी वैल्यू पुट कर दो। अच्छा बी क्या है आप लोगों का? बी अभी अभी हमने देखा कितना है, माइनस का टू, माइनस। अच्छा ये वाला माइनस और ये वाला माइनस में कंफ्यूज नहीं होना है भाई, ये दोनों जो माइनस है ना ये दोनों अलग है, क्या है? अलग है, डिफरेंट है, बोथ आर डिफरेंट साइंस, ठीक है। एक फॉर्मूले का है, एक उसका खुद का है, ठीक है। अच्छा तो ये आ गया मेरा, ये मेरा इसका साइन, ये वाला साइन, और अभी माइनस टू, ठीक है, माइनस टू, और ए के नाम पे कौन है? वन। अब दो माइनस इकट्ठे होते हैं तो प्लस बन जाते हैं, तो मेरा क्या आ गया ये प्लस का टू। अच्छा भाई ये क्या मैच किया, ध्यान दो, क्या ये मैच किया? हाँ जी बिल्कुल मैच कर गया, तो वेरीफाई हुआ, वेरीफाई हुआ, हाँ। लेकिन खाली इससे काम नहीं चलेगा, हमें product of zeroes भी निकालना पड़ेगा, पड़ेगा, ठीक है। अच्छा product of zeroes, ये मेरी दोनों जीरोज हैं, हाँ जी है, इनकी मल्टीप्लाई कर दें, कर दो, क्योंकि प्रोडक्ट का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई होता है, प्रोडक्ट करना है जीरोज का बस। तो ये कितना आ गया, माइनस एट। ये तो आया, लेकिन फॉर्मूले से और चेक करना है। फॉर्मूला क्या बोलता है, फॉर्मूला बोलता है सी बाई ए। फॉर्मूला क्या बोलता है, सी बाई ए। अच्छा सी क्या है हमारा, अभी अभी हमने देखा सी क्या हमारा, माइनस का एट, माइनस का एट, और हमारा ए कितना है, वन है। तो क्या आ गया ये, क्या ये माइनस एट आया, क्या ये दोनों मैच कर गए? हाँ जी कर गए, बोथ वेरीफाइड, ठीक है, दोनों के दोनों हमारे क्या हो गए, वेरीफाई हो गए हैं। समझ में आया आप लोगों को? हाँ जी बोलो बच्चों, आ गया, ठीक है। अगला पार्ट देखते हैं, अगला पार्ट क्या कहता है, सेकंड पार्ट है, सेकंड पार्ट लिखो जरा। फोर एस स्क्वायर माइनस में फोर एस प्लस में वन बराबर कुछ नहीं है, वो तो जीरो बाद में निकालेंगे।
अच्छा ठीक है, ये आपकी quadratic polynomials आप लोगों को गिवन है, ठीक है। अभी आपको जीरोस निकालने हैं। जीरोस निकालने के लिए फिर से वही क्या करेंगे, मिडल टर्म को, मिडल टर्म हमें लेके आनी, मतलब कि मिडल टर्म को हमें तोड़ के लिखना है। हाँ जी, तोड़ के लिखना है, ठीक है। कैसे तोड़ेंगे भाई, इसका यूज करेंगे और वन का यूज करेंगे। चार और एक की मल्टीप्लाई कितनी होती है, चार। अरे भाई चार का एलसीएम क्यों लेना, दो गुना दो ही तो होता है। हाँ जी बोलो बच्चों, दो गुना दो। अब इसका यूज करते हुए मेरे को बनाना है माइनस का चार। क्या बनाना है, माइनस का चार। अभी मेरे को ये पता है कि खाली मैं दो और दो को प्लस कर दूं तो मेरा चार आता है। हाँ जी आता है, लेकिन मेरे को माइनस का साइन चाहिए। माइनस के साइन के लिए क्या किया जाए, अगर आप लोगों को पता हो कि जब दो माइनस इकट्ठे हो जाते हैं, दो माइनस वाले इकट्ठे हो जाते हैं, मतलब कि अगर यहाँ पे एक नंबर है, मान लेते ये पांच है, ये छह है, तो दो माइनस के जब साथ में हो तो उस केस में क्या हो, ये दोनों आपस में क्या हो जाते हैं, ये प्लस हो जाते हैं, लेकिन साइन किसका आता है, माइनस का आता है। ये अगर आपने नहीं देखा है तो मैंने वीडियो डाली हुई है, प्रॉपर समझाया हुआ है कि प्लस माइनस क्या होता है, माइनस प्लस क्या होता है, प्लस और माइनस को मल्टीप्लाई करने पे क्या होता है, माइनस माइनस को मल्टीप्लाई करने पे क्या होता है, ये सभी हम पीछे एक वीडियो में कर चुके हैं। नहीं देखी है तो जाके देख लेना, बाकी मैं कमेंट सेक्शन में उसको पिन कर दूंगी, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मैं डाल दूंगी, आप लोगों को देख लेना है। नहीं पता है तो पता है तो नो नीड, ठीक है। अच्छा ये मेरे को क्लियर हो गया कि मेरे को माइनस का साइन चाहिए, तो भाई इसको भी माइनस का साइन दे दो और इसको भी माइनस का साइन दे दो, ये प्लस तो होंगे, साथ के साथ माइनस का साइन भी दे देंगे, मेरा काम चल जाएगा। बोलो बच्चों चल जाएगा ना? हाँ जी चल जाएगा। देखो फिर तो फोर एस स्क्वायर माइनस का टू एस, भाई ये तो माइनस टू और माइनस टू थे, भाई इसके साथ तो एस है, तो क्या करना है, सिंपल एस जोड़ देना है, कोई दिक्कत होगी नहीं। तो माइनस का टू एस और प्लस में वन था, हाँ जी ठीक है। इन दोनों में से कॉमन उठाना है, इन दोनों में से कॉमन उठाना है, भाई कॉमन ना आए तो जबरदस्ती कतई नहीं करनी है, समझ में आया? भाई जब कॉमन आ ही नहीं रहा है आप लोग क्या कर लोगे, कुछ भी नहीं, उसको ऐसे ही छोड़ सकते हैं, ठीक है। लेकिन मेरे को पहले वाले में से कॉमन तो दिख रहा है, हाँ जी दिख रहा है, तो बहुत अच्छी बात है। क्या कॉमन है, टू भी कॉमन है और मेरा एस भी कॉमन है, हाँ जी है, तो मैं क्या टू एस कॉमन ले सकती हूँ? हाँ जी ले सकती हूँ। तो इधर क्या बचेगा, टू एस। अब कॉमन लेने का मतलब अगर आप लोगों को नहीं पता है तो जरा इधर देखना, देखो ये लिखा हुआ है फोर एस स्क्वायर माइनस में टू एस। अब मेरे को ये तो कॉमन ये तो दिखता होगा ना, या फिर ये, ये भी छोड़ो, कॉमन का मतलब है कि सेम न, सेम टेबल में आने चाहिए। देखो एस और एस तो तुम्हें पता ही है कि भाई ये दोनों तो सेम ही है, ये तो दिख ही रहा होगा एस और एस। अब इसमें तो ये मत बोलना कि एस और एस भी नहीं पता है कि भाई ये कॉमन नहीं है, ठीक है। एस और एस तो सेम ही है, तो एस तो कॉमन है ही भाई। इसके पास, सॉरी ये ये इधर था टू एस। भाई इसके पास दो एस है और इसके पास एक एस, एक एस है, तो बताओ कितने कॉमन आ पाएंगे? भाई दोनों के पास कॉमन होने का मतलब कि भाई तेरे पास भी उतने ही एस है, मेरे पास भी उतने ही एस है, कि सेम एस होने चाहिए, तो वो मैक्सिमम एक ही है कि भाई इसके पास भी मिनिमम मैक्सिमम एक एस कॉमन है और इसके पास भी एक एस कॉमन है, ठीक है। ये बात समझ में? हाँ जी आई। अच्छा एक बात बताओ, ये टू और ये इधर फोर है, फोर और टू, अच्छा दोनों के दोनों सेम टेबल में आते हैं, टू के टेबल में आते हैं? हाँ जी आते हैं, क्योंकि चार के टेबल में दो तो नहीं आता है, नहीं आता है, तो इसका मतलब कॉमन क्या आएगा? टू, कि भाई टू के टेबल में टू भी आता है और मेरा फोर भी आता है, ठीक है, दोनों के दोनों आने चाहिए, दोनों के दोनों आने चाहिए। कॉमन ले लिया, हाँ जी ले लिया। अब मेरे को ये समझ में नहीं आ रहा है ब्रैकेट के अंदर क्या लिखना है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। इधर देखो जरा, आपने क्या कॉमन लिया? टू एस, उसको लिखो नीचे, किस में से कॉमन लिया है, इसको एक मिनट रुक जाओ इरेज कर दूं, ये ट्वेंटी फाइव लग रहा है, ठीक है अभी ठीक है। किस में से कॉमन लिया है? Four S square, four S square, ठीक है जी, फोर एस स्क्वायर को ऊपर लिख दो, फोर एस स्क्वायर को आप लोग ऊपर लिख दो, हाँ जी लिख दिया, ठीक है। क्या ये टू से फोर कट जाएगा? टू पे, हाँ जी कट जाएगा। क्या एक एस से एक एस उठ जाएगा? हाँ जी उठ जाएगा। तो कितना आया? टू एस, टू एस, यही मैंने इधर लिखा है, यही मैंने इधर लिखा है, ठीक है जी समझ गए, ये समझ में आया? हाँ जी आ गया। अब जो साइन है वो साइन लिख दो, साइन लगा दिया, हाँ जी लगा दिया। अब टू एस बचा है इधर, लेकिन मैं टू एस में से तो टू एस पूरा का पूरा कॉमन ले लिया था, तो क्या बचेगा? ये मत बोलना जीरो बचेगा, वन बचेगा। क्या बचेगा? वन। कैसे बचा? देखो भाई मैंने क्या बोला, जो आपने कॉमन लिया उसको लिख दो नीचे, नीचे लिख दिया, हाँ जी लिख दिया, और जिसमें से कॉमन लिया है उसको लिख दो ऊपर, लिख दिया। देखो सेम सेम है, हाँ जी है, कितना आया? वन आया, तो ये वन ही तो लिखा है, बोलो हाँ जी लिखा है, ठीक है। अभी जो साइन इधर है वो साइन इधर लिख दो। अब ये बहुत अच्छा कंसेप्ट इधर ध्यान देना, ये माइनस आ गया, हाँ जी। अच्छा इन दोनों में से कुछ कॉमन है? कुछ भी कॉमन है? कुछ भी भाई वन के अलावा तो कुछ भी कॉमन नहीं है। पहली बात तो देखो कि कुछ भी कॉमन नहीं है, ध्यान दो भाई, ये टू एस ये वन है, इन दोनों का कोई मेल ही नहीं है। अब जब कुछ भी कॉमन नहीं होता तो एक ही चीज कॉमन होती है, वो होता है हमारा वन। वन यूनिवर्सल है, वन सभी में पाया जाता है। अब बोलोगे जीरो में पाया जाता है? हाँ जी बिल्कुल पाया जाता है। कैसे पाया जाता है? देखो जीरो, जीरो का मतलब क्या है भाई, जीरो गुना एक, तो वन तो है ही इसमें, तो वन यूनिवर्सल है, वन सभी में पाया जाता है। तो इनके पास अगर कुछ भी कॉमन नहीं है तो क्या है, वन तो है ही, वन तो है ही, ठीक है भाई। वन अगर आपने देख लिया था ये चीज कुछ भी कॉमन नहीं है तो बाकी एज it is आएगा। अब यहाँ पे एक पॉइंट और देखना है, जब ये बाहर माइनस हो ना, ब्रैकेट के बाहर माइनस हो, तो अंदर जो आने वाला साइन है ना वो चेंज हो जाता है। वो क्या होगा मेरा, चेंज हो जाएगा। साइन कौन आने वाला था, साइन आने वाला था प्लस का, लेकिन बाहर माइनस होने की वजह से क्या हो जाएगा, ये माइनस का, क्या हो जाएगा, माइनस का हो गया, ठीक है। क्या हो गया ये माइनस का वन, ठीक है।
अब मैंने क्या बोला था कि आपके दोनों ब्रैकेट सेम होने चाहिए। क्या ये मेरा टू एस माइनस वन और two S minus one same है? हाँ जी बिल्कुल सेम है, ये तो मैं दिख ही रहा है। ठीक है, बहुत अच्छी बात है। तो बस हो गया, तो बस हो गया। तो एक ब्रैकेट बनेगा टू एस माइनस वन, दूसरा कैसे बनता है, इसको और इसको मिला के। तो ये क्या है मेरा, ये क्या है भाई टू एस माइनस वन, दोनों मेरे क्या बन गए, सेम बन गए। ठीक है, तो जीरो निकाल लें हम, जल्दी से बोलो। तो टू एस माइनस वन बराबर में जीरो। अब इसको भी मैं लिखूं, ये तो बेवकूफ़ी होगी क्योंकि सेम ही तो है, क्योंकि सेम ही तो है, तो एक ही बार लिखेंगे। ठीक है जी, तो ये आ गया टू एस माइनस का वन जाके इधर हो गया प्लस का वन। ठीक है, अच्छा अब ये जो मेरा टू है ये मेरा मल्टीप्लाई में उधर जाएगा तो क्या होगा, डिवाइड हो जाएगा। तो एस की वैल्यू आ गई टू, तो ये हो गई मेरी जीरोज। क्या हो गई, जीरोज। अगर मैं जीरोज को साफ साफ बोलना चाहूँ, वन बाई टू और वन बाई टू। ठीक है, अच्छा लेकिन हमें अभी वेरीफाई भी तो करना है, हमें अभी वेरीफाई भी तो करना है। ठीक है, वेरीफाई करो, वेरिफिकेशन करेंगे। वेरिफिकेशन के लिए हमें क्या करना है, सिंपल sum of zeros लेंगे, sum of zeros, और इधर लेंगे हम हमारा product of zeros. ठीक है, sum of zeros के लिए हमें सिंपल क्या करना है, ए बी सी में इधर लिख दूं फटाफट, बोलो A B and C. Equation देखो फटाफट, इक्वेशन क्या है भाई, ए मेरा क्या हो गया प्लस का चार, बी मेरा माइनस का चार और ये मेरा वन, तो चार माइनस एक, सॉरी चार माइनस का चार और एक। क्या ये आप लिख पाएंगे? हाँ जी बिल्कुल लिख पाएंगे। sum of zeros क्या बोलता है, sum of zeros सबसे पहले तो सिंपल इनको प्लस कर लो ना भाई, सिंपल क्या करना है, इनको प्लस कर लो भाई, सम करना है मेरे को जीरोस का, ये मेरी जीरोस रही, ये दोनों मेरी क्या है जीरोस है, और इनका कर देना है सम, तो एक बटा दो प्लस में एक बटा दो कितना आ जाएगा, एलसीएम लेने पे टू, और वन प्लस वन कितना हो गया टू, कितना आ गया जल्दी से बोलो, वन आ गया। क्या आ गया मेरा, वन आ गया। तो sum of zeros कितना आया वन, लेकिन अभी फॉर्मूले से भी कर लेते हैं, minus B by A, minus B by A, तो ये मेरा फॉर्मूले का माइनस, ठीक है, और बी के पास भी माइनस है, बी के पास भी माइनस है, और नीचे आ गया मेरा ए, ए कितना है चार, ठीक है, चार से चार उड़ा और दो माइनस इकट्ठे हुए तो प्लस का वन। क्या ये दोनों वेरीफाई कर गए? हाँ जी बिल्कुल कर गए। ठीक है, इसी तरीके से product of zeros, zeros कितनी है, आधा गुना आधा कितना आ गया एक बटा चार, एक बटा चार। लेकिन product of zeros का फॉर्मूला बोलता है C by A, C by A, C कितना है मेरा वन और ए कितना है मेरा चार, तो क्या मैं लिख दूं एक बटा चार, बोलो एक बटा चार। क्या ये दोनों वेरीफाई कर गए? हाँ जी कर गए। क्लियर हुआ? हाँ जी बिल्कुल हो गया। ठीक है, now move to next part. Next part क्या बोलता है, तीसरा, तीसरा पार्ट बोलता है कि मेरे को बताओ सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस में तीन माइनस सात एक्स की जीरोस और इनको वेरीफाई करके बताओ। ठीक है, फटाफट। पहली बात तो इसको अरेंज कर लो। कर लोगे कि भाई पहले एक्स स्क्वायर उसके बाद एक्स वाली वैल्यू और उसके बाद हमारा कोफिशिएंट लिख सकते हो? हाँ जी, लिख सकते हैं। ठीक है, उसके बाद मैंने आपको क्या बोला था, आपको बनाना है बीच वाली टर्म को कर देना है ब्रेक, बीच वाली टर्म को करना है ब्रेक। ठीक है, और इस तरीके से ब्रेक करना है कि भाई भाई पहली बात तो इन दोनों को ले लें, सॉरी एक मिनट, यहाँ पे देखो इसकी और इसकी ले लेनी है मल्टीप्लाई, इन दोनों को कर देना है मल्टीप्लाई, और मल्टीप्लाई करके इस तरीके से तोड़ना है कि बीच वाली टर्म आए, बीच वाली टर्म आए। ठीक है, देखो अभी तो छः और तीन की मल्टीप्लाई होती है अट्ठारह, छः और तीन की मल्टीप्लाई होती है अट्ठारह, अट्ठारह का एलसीएम ले लो, दो नौ तीन तीन और तीन एक। ठीक है, तो दो गुने में तीन गुने में तीन, हमें क्या बनाना माइनस का सात। देखो थ्री टू जा सिक्स, सिक्स और थ्री कितना हो जाएगा, प्लस करेंगे तो नौ और घटाएंगे तो तीन, ऐसे तो नहीं चलने वाला। लेकिन क्या ये कॉम्बिनेशन चलेगा, तीन गुना तीन बना नौ और ये आ गया दो, और मेरे को सात बनाना है, मेरे को साफ दिख रहा है कि इन दोनों को माइनस कर दूंगी तो मेरा काम चल जाएगा, लेकिन मेरे को माइनस का सेवन चाहिए, तो माइनस का साइन दे दो बड़े वाले को और दूसरे को दे दो प्लस वाले का, हो जाएगा? हाँ जी हो जाएगा। ठीक है, तो बस फिर हो गया, तो सिक्स एक्स स्क्वायर और ये बन जाएगा मेरा प्लस का टू एक्स और मेरा माइनस का नाइन एक्स एंड माइनस में थ्री। क्या ये चीज़ आप लिख पाए, minus seven x, minus seven x को क्या आप लोग तोड़ के लिख पाए, बोलो जरा। हाँ जी लिख दिया। ठीक है, बस अभी छाटने छूटने का काम है। देखो इसमें से क्या कॉमन दिख रहा है आप लोगों को, टू एक्स कॉमन दिख रहा है, हाँ जी दिख रहा है टू एक्स। जब मैं टू एक्स को सिक्स एक्स स्क्वायर से डिवाइड करूंगी तो कितना आएगा, खाली थ्री एक्स। पहले इसको छः और दो को डिवाइड करके देख लो कितना आ गया तीन, और दो एक्स को डिवाइड कर दो एक एक्स से तो कितना आ जाएगा एक एक्स, सिंपल। प्लस का साइन, भाई दो एक्स में से मैंने पूरा दो एक्स ही कॉमन उठा लिया तो कितना बचेगा एक। जब आपका सेम पूरा का पूरा कॉमन उठ जाता है ना तो अंदर ब्रैकेट में खाली क्या बचता है, वन बचता है। ठीक है, अब जो साइन है वो साइन आ गया, ठीक है जी आ गया। इसमें से और इसमें से, इस सॉरी इस पूरे में से आप लोगों को क्या कॉमन दिख रहा है, क्या कॉमन दिख रहा है, क्या आप लोगों को तीन कॉमन दिख रहा है, हाँ जी दिख रहा है। जब मैं नाइन एक्स को तीन से डिवाइड कर दूंगी तो कितना आएगा, जल्दी से बोलो, क्या ये मेरा थ्री एक्स आ जाएगा, जल्दी से बोलो, हाँ जी आ जाएगा। अब मैंने आपको पिछले वाले पार्ट में ही बताया कि जब बाहर को माइनस हो तो अंदर आने वाला साइन बदल के आता है। अंदर आने वाला साइन कौन था, माइनस था, कौन था, माइनस था। अब माइनस वाला साइन बदल के आएगा तो क्या बनेगा, प्लस का साइन बनेगा, क्या बनेगा, प्लस का साइन बनेगा। बस यहीं पे आपको ध्यान रखना है, जब इधर माइनस होगा ना आपको खास ख्याल रखना है कि जो ये नेक्स्ट वाला साइन आएगा वो बदल कर आएगा, प्लस होगा माइनस का, माइनस होगा प्लस का। ठीक है, अच्छा, जब मैंने तीन में से पूरा तीन ही कॉमन उठा लिया तो कितना बचेगा, एक बचेगा जी। ध्यान से देखो कि ये वाला ब्रैकेट और ये वाला ब्रैकेट आप लोगों को सेम आ गया, हाँ जी बिल्कुल आ गया, बस तो फिर हो गया काम। एक ब्रैकेट बनना है टू एक्स माइनस थ्री का, और दूसरा तो भाई दिख ही रहा है, दूसरा तो दिख ही रहा है। तो ये यहाँ से अब मेरी निकलेगी जीरोस। क्या आप लोग तैयार हैं? हाँ जी बिल्कुल तैयार हैं। तो टू एक्स माइनस तीन बराबर में जीरो लिख देना और लिख देना तीन एक्स प्लस में वन बराबर जीरो। क्या आप लोग लिख सकते हैं? हाँ जी लिख दिया, ठीक है। तो भाई सॉरी, ये इधर टू एक्स लिख रही थी, टू एक्स, ये माइनस का थ्री दूसरी साइड गया तो प्लस का थ्री, हाँ जी। अब ये टू मल्टीप्लाई में है तो उधर भेजा तो डिवाइड में, तो ये आ गया थ्री बाई टू। क्या आ गया ये मेरा थ्री बाई टू, हाँ जी आ गया। इधर से ये आ गया मेरा थ्री एक्स प्लस का वन उधर गया तो माइनस का वन, ठीक है। ये अब मेरा तीन मल्टीप्लाई में है तो उधर गया तो डिवाइड में, तो ये आ गया minus one by three, minus one by three. तो मेरी जीरोज आ गई, मेरी जीरोज आ गई। तो मेरी जीरोज क्या क्या है, जीरोज है मेरी तीन बटे दो और मेरा माइनस एक बटे दो। अभी तो वेरीफाई करना भी बाकी है, अभी तो वेरीफाई करना भी बाकी है, ठीक है। अभी करेंगे हम हमारा वेरिफिकेशन, ठीक है। वेरिफिकेशन, वेरिफिकेशन के लिए आपको निकालना है sum of zeros, ठीक है, और इधर निकाल देना product of zeros, ठीक है। लिख पाए? हाँ जी लिख पाए, ठीक है। sum of zeros के लिए तो सिंपल तीन बटे दो प्लस में माइनस एक बटे दो। अब भाई ध्यान रखना कि दो साइन इकट्ठे हो तो ब्रैकेट लगाना मत भूलना, अदरवाइज गलत हो जाएगा, अदरवाइज गलत हो जाएगा। और product of zeros के लिए तीन बटे दो गुने में माइनस एक बटे दो। पहले प्रोडक्ट अगर मैंने निकाला तो ये आ गया माइनस तीन बटे चार, इसको ऐसे ही छोड़ दो अभी के लिए, ठीक है। वेरीफाई करना बाकी है ना, ये तो खाली सिंपल तरीके से आया product of zeros, और product of zeros हमारा और कैसे आएगा, फॉर्मूले से आएगा, ठीक है। देखो बेस सेम है तो सिंपल ऊपर वालों को प्लस माइनस करके लिख दो, तो दो भाई ये दोनों साइन इकट्ठे होंगे तो कौन डोमिनेट करता है जल्दी से बताओ, माइनस डोमिनेट करता है, तो सिंपल तीन माइनस एक बोले तो दो, बोले तो दो, ये कट गया, आ गया वन, कितना आ गया वन आ गया, ठीक है। अभी ए बी सी और लिख लेते हैं ताकि हम हमारा आगे की कार्रवाई शुरू करें। sum of zeros के लिए जल्दी से बोलो, माइनस बी बाई ए होता है, हाँ जी होता है। और product of zeros के लिए फॉर्मूला सी बाई ए होता है, हाँ जी होता है, ठीक है। तो फटाफट अपना लिख लो ए बी एंड सी। तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ ए B and C. Equation के पास चलो जरा। इक्वेशन बोलती है छः माइनस का तीन, सॉरी छः माइनस का सात और माइनस का तीन, छः माइनस का सात और माइनस का तीन, छः माइनस का सात और माइनस का तीन। अब यहाँ पे आप लोग गलती ना कर दे तो इसीलिए ही मैंने आप लोगों को बोला था कि भाई ये इसको अरेंज कर लेना, अदरवाइज आप लोग क्या करेंगे, जल्दी से देखो, आप इसको लिख दोगे ए, इसको लिख दोगे बी और इसको लिख दोगे सी, और जब वेरीफाई करने बैठोगे ना, इधर वेरीफाई करने बैठोगे, यहाँ पे हो जाएगा आपका गलत, भाई आंसर आके ही नहीं दे रहा, आपका वन आएगा ही नहीं, आपका वन आएगा ही नहीं, और फिर आप सोचोगे कि मैंने कहीं गलत कर दिया, आप लोग टाइम वेस्ट करेंगे। तो उससे बचने के लिए ही मैंने आप लोगों को क्या बोला कि बच्चों, प्यारे बच्चों, इसको वेरीफाई करने से पहले इसको सबसे पहले अरेंज कर लेना, सबसे पहले अरेंज कर लेना। क्वेश्चन को सोल्व करने से पहले आप लोगों का काम रहेगा कि इसको अरेंज करके लिखें, आप लोग इसको अरेंज करके लिखें, तभी आपका आंसर ठीक आएगा। समझ में आई? हाँ जी बिल्कुल, मेरे को समझ में आ गया है। आगे बढ़िए, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो मेरे को निकालना है बी बाई ए, कितना आएगा मेरा बी बाई ए। एक मिनट, यहाँ कहीं कुछ गड़बड़ लग रही है मेरे को, कहीं कुछ गड़बड़ है। ये सिक्स, एक मिनट, ये हमारा आया है जीरो आया तीन बटे दो माइनस एक बटे दो, ओ सॉरी ये तीन है, यहाँ पे गड़बड़ हो गई है, सॉरी सॉरी यहाँ पे गड़बड़ हो गई है बच्चों। आप आ, एक मिनट, ये इधर एक बटे तीन आना था तो ये हर जगह गलत हो गया है, इधर से भी एक बटे तीन, ये इरेज करना पड़ेगा। ठीक है ठीक है, देखा मेरे की तरह आप लोग भी गलती कर सकते हैं, ध्यान देना है ना। ये तीन बटे दो और माइनस एक बटे तीन है, ये एक बटे तीन है, ठीक है। हाँ जी अभी करते हैं सोल्व फटाफट। ये आ गया एक बटे तीन। अच्छा अभी मेरे को एलसीएम लेना पड़ेगा, हाँ जी एलसीएम लेना पड़ेगा, ले लिया। तो ये आ जाएगा मेरा, एलसीएम लेना आता है, हाँ जी आता है, नाइन माइनस, ये आ गया मेरा माइनस, भैया आ गया मेरा एलसीएम छः, सिंपल ऊपर वाले के साथ मल्टीप्लाई करिए तो ये तीन तिया नौ और ये आ गया माइनस का दो, कितना आ गया सेवन बाई सिक्स, कितना आ गया मेरा सेवन बाई सिक्स। क्या मैं साथ के साथ वेरीफाई कर दूं? हाँ जी कर दो। बी कितना है माइनस का सेवन और ये मेरा फॉर्मूले वाला माइनस, हाँ जी देखा ये गड़बड़ नहीं करनी है, दो माइनस है इधर गलत हो जाएगा, और ए बोले तो छः, दो माइनस इकट्ठे हुए तो प्लस। क्या दोनों वेरीफाई कर गए? जल्दी से बोलो। हाँ जी ये मेरे वेरीफाई कर गए हैं, ठीक है। इसी तरीके से इधर देखो तो इधर था मेरा दूसरी जीरो थी one by minus one by three, ठीक है। ये तीन से तीन उड़ा तो ये आ गया मेरा माइनस एक बटे दो, माइनस एक बटे दो। सी कितना है मेरा, सी है मेरा माइनस का तीन, माइनस का तीन, और ए कितना है मेरा छः, तो ये क्या कट के आ गया माइनस का एक बटे दो। जल्दी से बोलो, वेरीफाई कर गया? हाँ जी, ये मेरा वेरीफाई कर गया। हाँ जी चलो बच्चों, ठीक है, नेक्स्ट पार्ट की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट पार्ट क्या बोलना चाहता है आप लोगों को, नेक्स्ट पार्ट बोल रहा है, फोर्थ पार्ट है, पार्ट नंबर फोर्थ क्या बोल रहा है, फोर you square plus में एट यू, इसकी जीरोज निकाल के बताओ और उसको वेरीफाई करो। देखो झटपट करें, करेंगे। अच्छा इसमें कोफिशिएंट नहीं है तो क्या आप लोग बोल सकते हैं कि कोफिशिएंट मेरा जीरो रहा होगा? भाई जब जीरो होगा तभी तो वो दिख नहीं रहा, तभी तो वो दिख नहीं रहा। हाँ जी चलो, अब नहीं है तो भी हम इसको नहीं देखेंगे, छोड़ दो इसको, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता। सिंपल इसमें से देखो आप लोग कॉमन देख पा रहे हो? हाँ जी देख पा रहे हो। फोर you common दिख रहा है? हाँ जी दिख रहा है। तो इधर से जब कॉमन ले लिया तो अंदर बचेगा खाली यू, और जो साइन है वो साइन आ गया। अब जब मैंने एट यू में से फोर you common उठा लिया तो कितना बचेगा, दो। तो यही मेरी जीरोज हो गई, यही मेरी जीरोज हो गई बच्चों, ये मेरी हो गई जीरोज, सॉरी मतलब कि जीरोज निकालेंगे, यहाँ से हमारी क्या निकलेगी, जीरोज निकलेगी। तो एक निकलेगी फोर you बराबर जीरो और दूसरी निकलेगी you plus two बराबर जीरो। तो देखो भाई चार मल्टीप्लाई में उधर गया तो क्या हो जाएगा, डिवाइड, तो यू की वैल्यू क्या आ गई मेरी जीरो, ये है फोर, ठीक है। अच्छा यू इधर ही रहा, टू उधर चला गया तो क्या बन गया मेरा, माइनस का टू, ठीक है। तो मेरी जीरोज क्या क्या हो गई जल्दी से बोलो, जीरोज हो गई मेरी zero comma minus two, zero comma minus two, और यहीं पे अपना ए बी सी भी लिख लो, ए बी और सी। ये तो हमें पता है कि सी तो हमारा है जीरो, और ए और बी देख लो चार और आठ, चार और आठ, ठीक है। तो अभी हम निकालेंगे हमारी वेरिफिकेशन करने वाले हैं, क्या करेंगे, वेरिफिकेशन, ठीक है। तो वेरिफिकेशन के लिए क्या करेंगे, sum of zeros, और यहाँ पे मैंने लिख दिया मेरा product of zeroes, ठीक है। हाँ जी, sum of zeros के लिए सिंपल अगर मैं बोलूँ कि मेरी ये, सॉरी ये तो ए है, हमारी जीरोस क्या क्या है, जीरो और माइनस टू, जीरो और माइनस टू, ठीक है। तो जीरो और माइनस टू को कर दो प्लस, क्या कर दो प्लस, क्या करना है हमें, सम निकालना है, ठीक है जी, जीरोस का सम निकालना है। तो क्या बन जाएगा, जीरो माइनस टू, क्योंकि हमारा डोमिनेट कौन करता है, कौन ताकतवर, माइनस, कौन ताकतवर, माइनस, इसलिए प्लस को हटाकर खुद बैठ जाता है। तो कितना आ गया ये जल्दी से बोलो, ये आ गया मेरा माइनस का टू। और sum of zeros के लिए हमारा formula minus B by A, क्या होता है, minus B by A, B कितना आठ, लेकिन फॉर्मूले का माइनस ए कितना? चार, इसको काटो तो कितना आ गया ये? टू, तो कितना आ गया मेरा माइनस का टू, माइनस का टू। वेरीफाई कर गए जल्दी से बोलो, हाँ जी वेरीफाई कर गए। Sum of zeros, sorry product of zeros, तो एक जीरो, दूसरा कितना है माइनस का टू, और जीरो की मल्टीप्लाई तुम किसी से कर दो, किसी से भी कर दो, क्या आता है हमारा जीरो, क्या आता है हमारा जीरो। और product of zeroes के लिए क्या होता है सी बाय ए, सी कितना जल्दी से देखो, सी है हमारे पास जीरो और फोर, तो ये आ गया जीरो बटे में चार, और जीरो को डिवाइड भी किसी से कर लो, आंसर भी जीरो। दोनों वेरीफाई कर गए, हाँ जी वेरीफाई कर गए। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट पार्ट फटाफट देखते हैं हमारा पार्ट नंबर फाइव क्या बोलता है, टी स्क्वायर माइनस पंद्रह, टी स्क्वायर माइनस पंद्रह को सोल्व करके बताओ। ठीक है, अच्छा अब यहाँ पे जी हमें तो खाली जो एक, एक तो होती थी जिसकी पावर दो होती है, एक होता है हमारा फैक्टर, सॉरी एक होता है हमारा आ, क्या बोलते हैं एक्सप्रेशन जिसमें हमारा वन होता है, मतलब कि जिसकी पावर क्या होती है वन होती है। जैसे कि पीछे हमने देखा, पीछे हमने सबसे पहले देखो हमने देखा एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स माइनस एट, ऐसी एक इक्वेशन थी, एग्जैक्ट याद नहीं लेकिन कुछ कुछ ऐसी ही थी। ठीक है, देखो एक की पावर दो होती थी, एक की पावर एक होती थी और एक होता था मेरा कोफिशिएंट। ये एक हमारी quadratic polynomials होती है, लेकिन इसमें ये जो वन वाला पोर्शन है ना भाई, वन वाला, ये तो दिख ही नहीं रहा है, नहीं दिख रहा है, इसका मतलब क्या है कि जीरो रहा होगा, जीरो रहा होगा। देखो कैसे इसको हम कैसे लिख सकते हैं, मैं एक बार दिखा देती हूँ। टी स्क्वायर, अब इसको प्लस माइनस कुछ लिख लो, जीरो मल्टीप्लाइड बाई टी और माइनस का पंद्रह। ये भाई इसका जो कोफिशिएंट है ना वो क्या रहा होगा, जीरो, जिसकी वजह से टी हमारा गायब हो गया, टी हमारा गायब हो गया, इस तरीके से हमारा टी गायब हो गया। ठीक है, तो इक्वेशन बन गई इस तरीके से, माइनस का पंद्रह। बस यहीं से इसमें से आप लोगों को कुछ कॉमन दिख रहा है, कुछ कॉमन दिख रहा है नहीं, कुछ कॉमन नहीं है, तो ऐसे लिखोगे वन और टी स्क्वायर माइनस पंद्रह, एक आ गया वन और एक आ गया टी स्क्वायर माइनस पंद्रह, तो ऐसे तो नहीं होने वाला है, नहीं। तो सिंपल टी स्क्वायर माइनस पंद्रह से ही हमारी क्या निकल जाएगी, जीरोज निकल जाएगी। इसी को आप लोगों को क्या करना है, जीरो के बराबर रख देना है। क्या करना है, जीरो के बराबर रख देना है। तो टी स्क्वायर माइनस का पंद्रह उधर गया तो क्या हो जाएगा ये मेरा खाली प्लस का पंद्रह। अच्छा टी जब स्क्वायर रूट, जब, जब ये हमारा स्क्वायर है उधर जाता है तो क्या बन जाता है, अंडर रूट, और अंडर रूट देके जाता है दो वैल्यूज। ध्यान रखना अंडर रूट की हमारी होती है दो वैल्यूज, एक होती है प्लस की और दूसरी होती है माइनस की। इसका मतलब टी की मेरी दो वैल्यूज आ गई, एक हो गया मेरा प्लस का पंद्रह और दूसरा हो गया मेरा माइनस का पंद्रह, वो भी दोनों के रूट। तो इसका मतलब जीरोज मेरी आ गई, जीरोज मेरी आ गई, प्लस का रूट पंद्रह और माइनस का रूट पंद्रह, हाँ जी आ गई। यहीं पे अपनी क्या लिख लो, ए लिख लो, बी लिख लो और सी लिख लो। सी तो मेरे को अच्छे से याद है, सी तो है मेरा ज़ीरो, सॉरी मैंने इधर लिख दिया ज़ीरो, सी सॉरी बी तो मेरे को अच्छे से याद है, बी है मेरा ज़ीरो, सी की वैल्यू कितनी है माइनस का पंद्रह, सी कितना है माइनस का पंद्रह, और ए है मेरा प्लस का वन, क्या है प्लस का वन। लिख सकते हैं आप लोग? हाँ जी लिख सकते हैं। अभी हम करेंगे हमारी वेरिफिकेशन, क्या करेंगे वेरिफिकेशन, ठीक है वेरिफिकेशन करते हैं। वेरिफिकेशन करने के लिए सबसे पहले निकालेंगे sum of zeros और फिर यहाँ पे निकालेंगे हम हमारा product of zeros, ठीक है। sum of zeros के लिए सबसे पहले पहले तो सिंपल प्लस माइनस कर लो, प्लस और ये मेरा माइनस का रूट पंद्रह, तो देखो ये इसको इस तरीके से लिखा जा सकता है, हाँ जी लिखा जा सकता है, एक प्लस का एक माइनस का दोनों कट गए, हाँ जी आंसर कितना आ गया जीरो। और वैसे बोले तो माइनस बी बाई ए होता है सम का फॉर्मूला, हाँ जी होता है, बी कितना जीरो और ए कितना, और ये माइनस है फॉर्मूले का, लिखो ना लिखो क्योंकि तुम्हें पता ही आंसर क्या आना है जीरो। क्यों? क्योंकि हमारा जब जीरो किसी भी नंबर से डिवाइड होगा वो मेरे को जीरो देकर जाएगा ही जाएगा। हाँ जी हो गया, वेरीफाई हो गया, हाँ जी हो गया, ठीक है आगे बढ़ो। product of zeros के लिए जीरोस क्या क्या है, प्लस का रूट पंद्रह और माइनस का रूट पंद्रह। अब जब दो रूट सेम रूट, ध्यान रखना दो सेम रूट आपस में मल्टीप्लाई होते हैं तो क्या होता है रूट हट जाता है। ये बात क्लियर है? हाँ जी क्लियर, और पंद्रह ही रहेगा, हाँ जी रहेगा। एक माइनस है तो क्या होता है माइनस। अभी अभी मैंने आपको बताया कि एक प्लस और एक माइनस की मल्टीप्लाई होगी हमारी एक माइनस। और ये नहीं पता है तो वीडियो जाकर देख लेना, मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, ठीक है जी। और वैसे product of zeros बोले तो क्या होता है C by A, C by A, C कितना है मेरा माइनस का पंद्रह और ए कितना है मेरा एक, तो माइनस पंद्रह बाई एक। लिखो ना लिखो फर्क नहीं पड़ना एक का, ठीक है। तो क्या आ गया ये मेरा वेरीफाई कर गया, ये मेरा वेरीफाई कर गया, ठीक है जी। Next and our last part, ठीक है, पार्ट नंबर सिक्स क्या बोलता है, three x square minus x minus का चार, ये है। अच्छा अब सबसे पहली बात तीन और चार के आपस में कर दो मल्टीप्लाई फटाफट, बारह आ गया, बारह का ले लो एलसीएम, तो भाई दो छः दो तीन तीन एक, <clears throat> क्या आप लोग लिख पाए? हाँ जी लिख पाए। तो दो गुने में दो गुने में तीन, मेरे को क्या बनाना है माइनस का एक, मेरे को क्या बनाना है माइनस का एक, तो कैसे बन सकता है, ये बन जाएगा मेरा चार और ये बन गया मेरा सॉरी तीन, क्या ये मेरा तीन। तो मेरे को अच्छे से पता है कि चार और तीन को आपस में माइनस कर दूं तो मेरे क्या आ जाएगा एक बन जाएगा, दोनों को दोनों का डिफरेंस लेने से मेरा क्या आ जाएगा वन बन जाएगा। लेकिन लेकिन क्या चाहिए मेरे को माइनस का वन, क्या चाहिए मेरे को माइनस का वन, तो बड़े वाले को दे दो माइनस का साइन और दूसरे को दे दो प्लस का साइन। समझ में आया? हाँ जी आ गया, ठीक है। ये एक मिनट इरेज कर देते हैं, तो यह आ जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का चार एक्स माइनस का तीन एक्स, सॉरी प्लस का तीन एक्स, और ये आ गया मेरा माइनस का चार। लिख पाए आप लोग? बोलो जरा, लिख पाए? हाँ जी लिख पाए, ठीक है। अब यहाँ से कुछ भी कॉमन नहीं है, खाली एक्स कॉमन है। इन दोनों के पास से हमारा खाली एक्स कॉमन है, तो बाकी लिख दो। थ्री एक्स बचेगा और माइनस का चार बचेगा, बोलो जरा, हाँ जी बचेगा। इन दोनों के पास भी कुछ भी कॉमन नहीं है। जब कुछ भी कॉमन ना हो तो क्या कॉमन होता है? वन कॉमन होता है। जब वन कॉमन होता है तो अंदर लिखे सभी क्या होंगे मेरे? सेम ही होंगे। हाँ जी देखो आप लोगों के दोनों ब्रैकेट क्या हो गए? सेम आ गए। हाँ जी आ गए। इसका मतलब आप लोगों ने बिल्कुल सही सोल्व किया है, बहुत अच्छे। आगे तो एक, एक, एक ब्रैकेट तो बन गया मेरा एक्स प्लस वन और दूसरा ब्रैकेट बन गया मेरा थ्री एक्स माइनस फोर। ठीक है जी, अब यहाँ से निकल जाएंगे आपकी जीरोस। तो x plus one बराबर में zero and three x minus four बराबर में जीरो। ठीक है, और यहाँ से प्लस वन उधर गया तो मेरा बन गया माइनस का वन। ठीक है, और ये माइनस का फोर उधर गया तो प्लस का फोर, और ये तीन मल्टीप्लाई में है तो उधर जाएगा तो डिवाइड। ठीक है, तो आपकी जीरोस यहाँ पे आकर तैयार होती हैं। आपकी जीरोस आ गई माइनस का one and four by three, four by three. यहीं पे अपना ए बी सी लिख लो, ए बी और मेरा सी। ठीक है, ए बी सी कितना है? तीन माइनस का एक माइनस का चार, तीन माइनस का एक माइनस का चार। ठीक है, हाँ जी ठीक है। अब यहाँ पे हम करेंगे हमारी वेरिफिकेशन। क्या करेंगे? वेरीफाई करेंगे कि सही करा या नहीं करा। ठीक है, अभी देखते हैं कैसे। सम ऑफ जीरो से और बोलो जरा product of zero से। ठीक है, हाँ जी ठीक है। सम ऑफ जीरोस के लिए सबसे पहले जीरोस को कर दो प्लस, माइनस का एक, सॉरी फ्रैक्शन में कुछ नहीं है नीचे, नहीं बिल्कुल नहीं। ठीक है, और है प्लस में चार बटे तीन, एलसीएम लेना पड़ेगा, हाँ जी लेना पड़ेगा। ऊपर आ जाएगा माइनस का तीन प्लस का चार, प्लस माइनस बोले तो माइनस और साइन बड़े वाले का, तो क्या मैं वन बोल दूं सीधा सीधा? हाँ जी बोल दो। तो सम ऑफ जीरोस में मेरा सम कितना आया? एक बटा तीन, और फॉर्मूला क्या बोलता है? माइनस बी बटा ए, माइनस बी बटा ए, माइनस और माइनस का वन, भाई ये मेरा फॉर्मूले का माइनस और ये मेरा वन का अपना खुद का माइनस अपने घर से लेके आया है। आप लोग कुछ बोलेंगे नहीं बोल सकते। और ए बोले तो तीन, ए बोले तो तीन, दो माइनस इकट्ठे होते हैं तो जल्दी से बोलो प्लस का साइन, प्लस का साइन। क्या दोनों वेरीफाई कर गए? हाँ जी बिल्कुल वेरीफाई कर गए। ठीक है, product of zeroes के लिए जीरोस का क्या करना है? प्रोडक्ट। तो एक है माइनस एक और एक दूसरा है मेरा चार बटे तीन, इनके मल्टीप्लाई कर दो तो कितना आ जाएगा? माइनस चार बटे तीन आ जाएगा। हाँ जी आ जाएगा। और product of zeroes क्या बोलता है? बोलता है कि सी बाई ए निकाल के दे दो मेरे को। क्या करो? सी बाई ए निकाल के दे दो, मैं आपको product of zeroes बता दूंगा। हाँ जी ठीक है।
सी बोले तो माइनस का चार और ए बोले तो तीन, तो माइनस चार बटे तीन। हाँ जी, ये तो वेरीफाई कर गया। हाँ जी बच्चों, तो यहाँ पे खत्म होता है आपको question no. 1 और उसके सभी के सभी पार्ट। होपफुली आप लोगों को समझ में आ गया होगा। नहीं समझ में आया तो let me know in the comment section, मैं आप लोगों को क्लियर करके बता दूंगी नेक्स्ट वीडियो में, और या फिर इस कमेंट सेक्शन के नीचे पॉसिबल हो, हो पाया तो बिल्कुल ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye and thank you so much for watching.